देंगे एक टाटोरी बोलको नमस्कार दोस्तो जोतिज देशी रशोय में आपका बहुत-बहुत स्वागत हैं दोस्तो आज हम बनाएंगे बिहार का मसभूर पुआ के रिशिती जो कि होली हो या दिवाली हो या कोई भी फस्टिबल हो तो सारे फस्टिवल में हम बना सकते हैं, आए दोस्तों बनाना देखते हैं, तो पुवा बनाने के लिए हमें चाहिए इस कटोरी से, कोई भी एक कटोरी ले ले या कप ले ले उसे से हम सारे मेजरमेंट को करेंगे, तो हम दो कटोरी लेंगे मैदा, मैदा को हम डाल देते हैं एक कटोरी और ये दो कटोरी और सेन कटोरी से हम डालेंगे एक कटोरी सूजी और एक कटोरी से थोड़े से कम हम सक्कर डालेंगे अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा दूद डालकर इसको घोल लेंगे तो शक्कर आप दोस्तो अपने जरुवत के अनुसार कम ज्यादा कर सकते हैं तो दोस्तो ये देखिए हमने अच्छी तरह से इसको फेट लिये हैं आप हम इसको दो घंटे के लिए रेश्ट पर रखेंगे और दोस्तो आपके पास अगर ज्यादा समय ना हो तो कम से कम आप इसको एक घंटे के लिए रेश्ट पर जरूर से रखेंगे तो ये देखिए दोस्तो हमारे पुआ के घोल को फुलते हुए दो घंटे पूरे हो गया है तो ये देखिए किस तरीके से गाढ़ा हो गया है दूद को पूरा सोक लिया है अब हम इसमें थोड़ा सा और दूद डाल कर पतला करेंगे तो यह देखिए दोस्तो हमने और इसमें आधा ग्लास दूद डाल कर इसको इस तरह का घोल को तैयार कर लिए ना ही ज्यादा गाढ़ा और ना ही ज्यादा पतला तो दोस्तों इसमें हमने तोटल दो ग्लास दूध डाले हैं पहले जो हमने दूध 12- 12 लडूध डाले थे न तो वह हलका गुन-गुना था और बाद में हमने आधा ग्लास डाले वह फेराउट थणड़ था अब हम इसमें डाल देंगे एक चमस सौंफ, फोड़े से किस्मीस, दो हरी लाइची को हम कूट कर डालेंगे अब इन सारे चीजों को हम अच्छी तरह से एक बार मिक्स कर लेंगे अब हमने गयास पर तेल गरम होने के लिए रख दिये हैं तो दोस्तो तेल हमारा गरम हो गया है, तब हम इसमें डाल देंगे एक कटोरी भोल को अब हम उपर से थोड़ा थोड़ा तेल उपर से डाल के जाएंगे ये देखिए, पुआ हमारा कितना अच्छा पूल गया है, तब हम इसको पलट देंगे पुए को अब हम दोनों तरफ से लाल-लाल करके निकाल लेंगे। दोस्तो एक पुए हमारा तयार हो गया है तो अब हम इसको निकाल देते हैं। इसी तरीके से हम बाखी के भी पुए बना लेंगे। हमारे दूसरे पुवे भी तयार है तो इसको भी हम निकाल लेते हैं तो दोस्तों पुवे को डालते समय एक बात का आप जरूर से ध्यान दिएगा कि तेल जो है मध्यम गरम होना चाहिए बहुत ज्यादा गरम रहेगा तो जल जाएगा ठंडा रहेगा तो पुवे चिपक जाएगे तो चलिए दोस्तों हमारे सारे पुवे सलकर तयार हो गए और यह लिजे दोस्तों हमारा मीट और हमारा बेसी इस्टाइज पुवा बनकर तयार है तो हमने इस पुवे को मीट के साथ परोसे है तो मीट की रेसिपी अगर आपने नहीं देखी है तो हमारे चैनल पर अपलोड है आप जाकर देख सकते हैं